गुड मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel AD smart classes में। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, आप लोगों के लिए यूपी पुलिस परीक्षा को विशेष ध्यान रखते हुए आप लोगों के लिए AD SMART CLASSES Hindi की निःशुल्क कक्षाएँ लेके आया हुआ है। और सिर्फ यूपी पुलिस ही नहीं, इसके अलावा जहाँ जहाँ भी हम हिंदी पढ़ते हैं या हिंदी आती है, उन सब परीक्षाओं को दृष्टिगत रखते हुए हम लोग लेके आए हैं हिंदी का स्पेशल बैच, ठीक, जो आपको लाइव भी उपलब्ध होगा और आपको रिकॉर्डिंग बैच भी मिल जाएंगे, मतलब रिकॉर्डिंग क्लास भी आपको मिल जाएगी। तो बेटा हम लोगों की ये आज ग्यारहवीं क्लास है, इसके पहले दस क्लासेस हम लोग पढ़ चुके हैं। तो आइए चलते हैं हम लोग अपने क्लास में। अपने आज की जो है हम लोगों की कक्षा रहेगी जिसमें हम लोग आज पढ़ेंगे क्रिया। देखो बेटा हम लोग विशेषण तक पढ़ चुके है ना, अब आज हम लोग क्रिया पढ़ेंगे और भी जो दो तीन टॉपिक जितने ज़्यादा से ज़्यादा आज हो सकेंगे हम लोग स्पीड के साथ पढ़ेंगे। और इसलिए आज हमने पीडीएफ यहाँ पर उपलब्ध करवा ली है और पीडीएफ के थ्रू हम लोग जल्दी से उसको एक बार पढ़ लेंगे। हाँ देखो बेटा, यहाँ पर क्रिया क्या है? क्रिया जैसे आप लोगों ने एक्शन, जिसको आप इंग्लिश में क्या बोलते हो, एक्शन, मतलब जो भी क्रिया है, जो भी कर्ता जिसको अभी संपादन करता है, कर्ता के द्वारा जिस चीज़ का संपादन जो होता है, तो वो क्या कहलाती है, क्रिया कहलाती है। मतलब जो कर्ता क्रिया कर रहा होता है, जो कर्ता का एक्शन होता है, वो सारी चीज़ें क्या कहलाती हैं, क्रिया होती हैं। ठीक, जो शब्द किसी कार्य के करने या होने का बोध कराते हैं, ठीक, इसी को आप एक्शन करते हो कहते हो, है ना। कार्य को करने या होने का जो भी बोध कराए पर्टिकुलर, वो शब्द क्या कहलाएगा, क्रिया कहलाएगा। ठीक, परिभाषा क्या हो जाएगी, जो शब्द किसी कार्य के करने या होने का बोध करवाते हैं वो बेटा सब क्या कहलाते हैं, उन्हें हम क्रिया कहते हैं। अब क्रिया जो है, क्रिया को अगर हम ब्रॉडली डिस्क्राइब करें या ब्रॉडली इसको डिवाइड करें तो हम पाते हैं कि क्रिया मुख्य दो प्रकार की होती है। अभी और भी भेद आएंगे, प्रेरणार्थक क्रिया हो गई, पूर्वकालिक क्रिया हो गई, वो अन्य भेद से हो जाती है। लेकिन मुख्यतः अगर हम इसको बताएं तो मुख्यतः इसके दो भेद बताए गए, एक तो सकर्मक और दूसरी अकर्मक। सकर्मक में क्या होगा, सकर्मक देखो नाम से स्पष्ट है, सकर्मक मतलब क्या होगा कि जिसमें कर्म दिया गया हो, जो क्रिया कर्म के सहित आए, ठीक, वो हमारी कैसी क्रिया हो जाएगी, सकर्मक क्रिया हो जाएगी। और जिसमें और अकर्मक क्या हो जाएगा? भाई दो प्रकार की है ना, एक सकर्मक एक अकर्मक। तो अकर्मक में क्या हो जाएगा? जहां क्रिया कर्म के सहित ना आए, मतलब क्रिया केवल अकेली चली आए, कर्म का उससे कोई लेना देना ना हो, ठीक। क्रिया मतलब बोले तो एकदम सिंगल है ना, बिना किसी कर्म के। और सकर्मक में क्या हो जाएगा? सकर्मक में वो आएगी कर्म के साथ। तो इस वजह से यहां पर देखते हैं, वही बताया गया कि क्रिया के दो भेद हो जाते हैं, एक तो बेटा अकर्मक क्रिया और दूसरी कौन सी क्रिया हो जाएगी? सकर्मक क्रिया। अकर्मक मतलब बिना कर्म के, अकर्मक, ठीक, मतलब बिना कर्म के, और सकर्मक का मतलब कर्म के सहित, कर्म के सहित। यहां तक समझ में आया? कोई दिक्कत? देखो अकर्मक क्रिया में बेटा क्या है, जहां क्रिया का प्रभाव कर्म पर नहीं पड़ता। भाई कर्म पर कैसे नहीं, जब कर्म ही नहीं होगा तो कर्म पर पड़ेगा नहीं प्रभाव। अगर कर्म दिया गया होगा तो कर्म पर प्रभाव पड़ेगा, है ना। जैसे राम गीत गाता है तो राम गीत, अब यहां पर कर्म दिया गया है गीत, राम क्या कर रहा है? गीत गा रहा है। अब वो अगर गाना बंद कर दे तो किस पर प्रभाव पड़ेगा? गीत पर प्रभाव पड़ेगा। लेकिन जब कर्म ही नहीं होगा, राम गाता है तो जब अब वो गाता है केवल, अब वो क्या गा रहा है, क्यों गा रहा है, कैसे गा रहा है, किसके लिए गा रहा है, कर्म किसी भी प्रकार का नहीं दिया गया, तो फिर वहां पर हमारा कुछ भी कर्म वगैरह उस पर डिपेंड नहीं करेगा, कर्म पर प्रभाव ही नहीं पड़ेगा। तो ऐसे ही यहां पर जब हम देखते हैं कि जहां क्रिया का प्रभाव नहीं पड़ता वहां अकर्मक क्रिया होती है, अर्थात जिस क्रिया को वाक्य में कर्म की आवश्यकता नहीं होती। देखो बात वही आ गई कि जिस क्रिया को, जिस भी एक्शन को किसी भी ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं होती, किसी भी कर्म की जरूरत नहीं होती, कर्म की आवश्यकता नहीं होती, वो हमारी क्रिया कैसी कहलाती है बेटा? अकर्मक क्रिया कहलाती है, ठीक। उसे हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे राम हंसता है, राम हंसता है, अब राम हंस रहा है भैया, राम कभी राम का मन होगा रोने लगेगा अगर उसको कोई चॉकलेट या टॉफी नहीं देगा। राम का कुछ भी मन है, राम अभी गाने लगेगा, है ना। राम स्वतंत्र है, स्वतंत्र है राम, राम ना उस पर कर्म का कोई प्रभाव पड़ रहा है। तो राम हंसता है, हंसने दो, पक्षी उड़ते हैं, उड़ने दो, मन होगा उड़ेंगे, नहीं मन होगा नहीं उड़ेंगे, बैठ जाएंगे। तो अगर उड़ना बंद भी कर देंगे तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, मतलब कर्म पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा जहां कर्म ना दिया गया हो। सिंपल सा एक बात ये समझ लो, जहां पर कर्म नहीं दिया गया है वहां पर हमारी अकर्मक क्रिया है, और जहां पर कर्म दिया गया है वो सकर्मक क्रिया हो जाएगी। अब अगर कर्म एक दिया गया है तो वो एक कर्मक हो जाएगा, और अगर कर्म दो दिए गए होंगे तो कर वो द्विकर्मक हो जाएगा, ठीक। तो देखो छोटे बच्चे हैं, ये हमारे बेटा कर्ता हो गए, जोर से रोते हैं, अब रोते हैं, अब यहां कहे तो जोर से सर दिया गया है, तो जोर से क्या है, जोर से तो वो क्रिया की विशेषता बता रहे हैं। जोर से क्या कर रहे हैं, जो जोर से शब्द है, धीरे से है, ऊंचे नीचे, ये सब क्या हो गए? ये तो हमारे क्रिया विशेषण हो गए। ये क्या बताते हैं कि भैया बच्चे हंस तो रहे हैं या बच्चे क्या कर रहे हैं, रो रहे हैं। बच्चे रोते हैं, लेकिन कैसे रोते हैं? जोर से। तो अगर क्रिया की विशेषता कोई बता रहा है तो वो हमारा क्रिया विशेषण कहलाएगा, ठीक। ये कर्म नहीं है, ये क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द हैं, तो ये हमारे क्रिया विशेषण कहलाएंगे। तो यहाँ पर भी कर्म का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो मोहित देर तक सोता है, अच्छी बात है। मोहन, मोहित क्या करता है? सोता है। अब सोता है, देर तक सोता है, मतलब वो सोने की क्रिया कैसे करता है? देर तक करता है। ये भी उसकी विशेषता बता रहा है, किसकी? क्रिया की विशेषता बता रहा है। तो देर तक, जल्दी, ये सब हमारे क्रिया विशेषण हो जाएंगे। तो यहां पर बेटा कर्म कोई नहीं है, कर्म का प्रभाव नहीं पड़ रहा है, अतः ये सब अकर्मक क्रियाएं कहलाएंगी। इसके बाद हम लोग देखते हैं प्रमुख अकर्मक क्रियाएं, जैसे देखो सोना, जागना, है ना, राम सोता है, मोहित सोता है, ये सब उठना, बैठना, घटना, बढ़ना, तैरना, ये सब हमारी कितनी हो गए? ये सब अकर्मक क्रियाएं हो गई। ये सब कैसी क्रियाएं हो गई? अकर्मक। इनको प्रयोग करने के लिए आप अगर कर्म ना भी लगाओगे तो काम चलेगा, कर्म की आवश्यकता नहीं होगी, कर्म पर इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो ये सब किसमें आ जाएंगी बेटा? अकर्मक क्रियाओं में आ जाएंगी। कोई दिक्कत यहां तक? इसके बाद देखो, इसके बाद हम लोग आते हैं तुरंत सकर्मक क्रियाओं में, ठीक। सकर्मक क्रियाओं में जब आते हैं तो यहां पर चर्चा करते हैं जिस वाक्य में क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़े, जहां पर क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़े तो कर्म पर अगर पड़े तो वहां पर क्या हो जाता है? सकर्मक क्रिया हो जाती है। जिस क्रिया को वाक्य में कर्म की आवश्यकता होती है, मतलब अगर हम वो क्रिया का यूज कर रहे हैं तो वहां पर किसकी आवश्यकता होगी? कर्म की आवश्यकता होगी। ऐसी क्रियाओं को हम सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे श्याम ने पुस्तक खरीदी, अब श्याम ने क्या खरीदा? पुस्तक खरीदा, है ना। तो खरीदना ये हमारी क्रिया कैसी हो गई? सकर्मक क्रिया हो गई। क्यों? क्योंकि यहां पर कर्म की आवश्यकता है। राम को पैसे मिले, राम चाहता तो कुछ और खरीद सकता था, है ना। तो राम ने पुस्तक खरीदी, अगर कुछ और खरीद लेता तो पुस्तक पर प्रभाव पड़ता, पुस्तक ना आ पाती उसके पास, है ना। पता चला राम जा रहा था या श्याम जा रहा था, उसने भाई साहब आइसक्रीम खा ली, अब मान लो पुस्तक उसने नहीं खरीदी, तो प्रभाव किस पर पड़ा? कर्म पर, मतलब पुस्तक पर। तो पुस्तक ना मिल पाती उसको। ऐसे करके अगर कर्म पर प्रभाव पड़ रहा है और कर्म की आवश्यकता है तो वहां पर हम सकर्मक क्रिया उसे कहेंगे। अनुराग फुटबॉल खेलता देखता है, अनुराग देखने की क्रिया कर रहा है, लेकिन क्या देखता है? फुटबॉल देखता है। देखो जब एक चीज और समझ लो, जहां हम क्या का प्रश्न करें, किसे किसको ये प्रश्न करें, तो क्या का प्रश्न करेंगे तो हमें प्रत्यक्ष कर्म मिल जाएगा, मुख्य कर्म मिल जाएगा। कौन सा कर्म मिल जाएगा? क्या का प्रश्न करने पर देखो कर्म दो प्रकार के होते हैं, एक हमारा मुख्य कर्म और दूसरा गौण कर्म, या जैसे आपने इंग्लिश में पढ़े होंगे प्राइमरी और सेकेंडरी।
इसी को मुख्य बोल दोगे आप, इसी को गौड़ बोल दोगे, ठीक, इसी को प्रत्यक्ष बोल दोगे, इसी को अप्रत्यक्ष बोल दोगे। कोई बेटा दिक्कत? तो जहां पर हमें मुख्य कर्म की आ, को जानकारी लेनी है कि यहां पर मुख्य कर्म क्या है, वहां हम क्या का प्रश्न करेंगे, और जब हमें ये गौण कर्म निकालना हो तो किसे या किसको का प्रश्न करेंगे। दो चीजें क्लियर हुई, किसे या किसको का कर देंगे तो गौण कर्म, और क्या का प्रश्न करेंगे तो श्याम पुस्तक खरीदता है, श्याम क्या खरीदता है? पुस्तक खरीदता है। अगर यही हो जाए कि श्याम आ, जैसे अभी आपको दूसरा मिल जाएगा क्वेश्चन, इधर देख लो, ये देखो, राम ने श्याम को किताब दिलाई, तो राम ने श्याम को किताब दिलाई, राम ने दिलाने की क्रिया करी, किसको? श्याम को। तो किसको का प्रश्न किया तो क्या मिल गया? श्याम, है ना। तो जो दूसरा हमें गौण कर्म मिला वो श्याम हो गए। मुख्य कर्म क्या हो गया? पुस्तक। राम ने श्याम को पुस्तक दिलाई। देखो दोनों दोनों वाक्यों में अंतर है। राम ने क्या किया? हाँ यहां से ऐसे देखो, राम ने ऐसे यहीं पे लिखे दे रहे हैं, ठीक। श्याम ने पुस्तक खरीदी, चलो अच्छी बात है। अब यहां लिख दो, श्याम ने गीता को, दिख रहा है ये वाला क्लियर है, पुस्तक दिलाई। रेड वाला कर लें, अच्छा चलो इसके बाद कर लेते हैं। देखो यहां श्याम बेटा करता है, खरीदना क्रिया है, पुस्तक हमारा प्रमुख कर्म हो गया, कर्म एक ही दिया गया है ना। अब यहां देखो श्याम करता हो गया क्योंकि दिलाने की क्रिया कौन कर रहा है? कर्ता। क्रिया को संपादित कौन करेगा? क्रिया को संपादित करने वाला क्या कहलाएगा? कर्ता कहलाएगा। अब भाई साहब इन्होंने क्या किया, पुस्तक तो खरीदवा दी या पुस्तक दिलवा दी, तो पुस्तक हमारा हो गया मुख्य कर्म। कैसे पहचाना कि क्या दिलाया, क्या का प्रश्न किया, किसका प्रश्न किया, क्या का प्रश्न करने पर हमें उत्तर मिला, क्या दिलाया, पुस्तक दिलाया। किसे या किसको का प्रश्न करेंगे, किसे या किसको दिलाया, बताओ। किसे या किसको का प्रश्न करने पर हमें क्या मिला कि गीता को दिलाया, है ना। तो यहां पर जब किसे या किसको का प्रश्न करेंगे तो जो हमें कर्म मिला वो हमारा क्या हो गया, गौण कर्म हो गया। गौण कर्म हो गया मतलब अप्रत्यक्ष कर्म हो गया। और गौण कर्म देखो एक चीज यहां पर और समझ लो, जो मुख्य कर्म होगा क्या का क्वेश्चन करने पर यह हमारा निर्जीव वस्तु रहेगा, और जो हमारा गौण कर्म रहेगा वो कैसा रहेगा बेटा, सजीव। देखो दोनों अंतर क्लियर हो रहे हैं। वो हमारा क्या हो जाएगा, सजीव हो जाएगा, मुख्य कर्म नहीं गौण कर्म, ठीक। श्याम को पुस्तक दिलाई, गीता को चॉकलेट दिलाई, मोहन को किताब दिलाई, मोहन को कपड़े दिलाए, ये सब क्या हो गए? तो जो कपड़े तो हमारे मुख्य कर्म में आ गए, कपड़े दिलाए, है ना, दिलाना क्रिया हो गई, लेकिन किसको, तो वहाँ पर गौण कर्म आ गया। तो गौण कर्म कैसा होगा? वो सजीव होगा। लेकिन मुख्य कर्म क्या होगा? निर्जीव होगा। पुस्तक वगैरह निर्जीव है, कपड़े निर्जीव है। तो ऐसे करके आप समझ सकते हो, ठीक? इसके बाद देखो, वही चीज आपकी यहाँ पर लिखी हुई है। अब यही बेटा देखो, सकर्मक क्रियाएं हो गई, पढ़ना, ठीक, पढ़ना, लिखना, खाना पीना, लेना देना, खेलना गाना, ये सारी चीजें हमारी जितनी भी क्रियाएं हैं ये सब कैसी क्रियाएं हैं? सकर्मक क्रिया है, ठीक। टिप्पणी देख लो कि भैया क्रिया से पहले जब हम क्या शब्द लगाकर प्रश्न करते हैं तो वाक्य से जो भी उत्तर मिलता है उसकी सकर्मक, वो सकर्मक होती है, और उत्तर अगर नहीं मिलता है तो क्रिया अकर्मक होती है। अगर हमें क्या का प्रश्न कर, भाई क्या का प्रश्न करने से कर्म मिलता है, अगर हम क्या का प्रश्न कर रहे हैं और कोई हमें उसका उत्तर नहीं मिल रहा है तो मतलब उसमें कर्म नहीं है, कर्म नहीं है मतलब वो अकर्मक क्रिया है। अगर कर्म दिया गया है तो वो सकर्मक क्रिया हो जाएगी, ठीक। तो क्रिया जहां पर उत्तर ना मिले वहां अकर्मक हो जाएगी। द्विकर्मक क्रिया बेटा क्या होता है? यह सकर्मक क्रिया का ही भेद है भाई। जब हमने सकर्मक क्रिया पढ़ा तो कर्म दो प्रकार के हो जाएंगे, एक में केवल एक कर्म दिया रहता है तो एक कर्म एक कर्मक हो गई, जहां पर दो दिए गए हों वहां द्विकर्मक हो गई। अब एक कर्मक जो दिया जाएगा यहां पर केवल मुख्य कर्म ही रहेगा, जहां द्विकर्मक होगा वहां पर मुख्य कर्म के साथ एक हमारा गौण कर्म भी आ जाएगा। बात समझ में आई बेटा? बोलो। प्लस गौण कर्म भी रहेगा, कोई दिक्कत? तो जहां दो प्रकार के कर्म हो गए, कर्म की संख्या कितनी हो गई? दो, तो वो द्विकर्मक कहलाए। जहां कर्म की संख्या एक है तो उसको हमने एक कर्मक बोल दिया, ठीक। अब देखो क्रिया से पहले हमने क्या शब्द लगाया तो हमें जो भी उत्तर मिलेगा वो सदैव प्रत्यक्ष कर्म, हमने बताया था सदैव प्रत्यक्ष कर्म, या उसी को हम मुख्य कर्म कहेंगे, उसी को हम मुख्य कर्म कहेंगे, ठीक, प्राप्ति होती है। और क्रिया से पहले जब हम किसे या किसको शब्द लगाकर प्रश्न करते हैं तो हमें अप्रत्यक्ष कर्म की प्राप्ति होती है। अप्रत्यक्ष कर्म को ही गौण कर्म कहते हैं, ठीक। मुख्य कर्म प्राय निर्जीव होता है। जो मुख्य कर्म होंगे, अभी हमने आपको इसके पहले स्लाइड में बताया था, वो बेटा निर्जीव वस्तु होगी, और जो गौण कर्म होगा वो कैसा होगा? सजीव होगा। ऐसे पहचान कर सकते हो, ठीक। अप्रत्यक्ष कर्म देखो सजीव होता है। अप्रत्यक्ष कर्म आपका ये आ गया गौण कर्म। अप्रत्यक्ष कर्म में संप्रदान कारक होता है। अप्रत्यक्ष कर्म में आपका कभी प्रश्न आ जाए कि अप्रत्यक्ष कर्म में कौन सा वो होता है, कारक होता है, तो बेटा आप क्या बताओगे उसके लिए? अप्रत्यक्ष कर्म में हमेशा संप्रदान कारक होता है। आगे चलें, देखो, हाँ, जैसे देखो, ये हमारे हो गए द्विकर्मक वाले। राम ने श्याम को किताब दिलाई, राम कर्ता हो गया बेटा, दिलाना क्या हो गई? क्रिया हो गई। राम कर्ता हो गया, दिलाना है ना, दिलाना क्या हो गया? क्रिया हो गई। इसके बाद पुस्तक या किताब, अब ये जो पुस्तक है या किताब है ये कैसा कर्म हो गया? मुख्य कर्म हो गया। क्योंकि अगर हम प्रश्न करें क्रिया में कि क्या दिलाई, तो उत्तर क्या आएगा? किताब दिलाई। तो किताब हमारा मुख्य कर्म हो गया। मुख्य कर्म है तो ये देखो निर्जीव होगा, तो देखो पुस्तक निर्जीव है कि नहीं है। इसके बाद किसे दिलाई, तो उत्तर आएगा श्याम को दिलाई, है ना। अब उत्तर आ गया, अगर श्याम को दिलाई तो किसे या किसको का प्रश्न किया तो श्याम, और श्याम कैसे हो गए? सजीव। तो ये हमारा क्या हो गया? गौण कर्म हो गया। ये दो अंतर समझ लो, ठीक। मैंने पुलिस को चोर पकड़वा दिया तो पकड़वाना बेटा क्रिया हो गई। चोर हमारा क्या हो गया? मुख्य, चोर हमारा सजीव है और पुलिस को मैंने, ठीक, पुलिस को चोर पकड़वा दिया, तो ये चोर भी कर्म हो गया और पुलिस को पकड़वा दिया, तो यहां पर हमारा ये मुख्य कर्म हो जाएगा चोर, और पुलिस क्या हो जाएगा? गौण कर्म हो जाएगा, ठीक। गीता ने मुझे चित्र दिखाया, दिखाना क्रिया हो गई, चित्र हो गया मुख्य कर्म, और मुझे ये हो गया गौण कर्म। गीता हो गई कर्ता। भाई दिखाने की क्रिया कौन कर रहा है? गीता कर रही है, ठीक। तो ये हमारा हो गए, हो जाएगा दोनों प्रकार की क्रियाएं। अब देखो बेटा एक मिनट, देखो क्रिया के अब आगे आते हैं हम लोग। देखो क्रिया का जो मूल रूप है उसको हम क्या बोलते हैं? धातु बोलते हैं। धातु और क्रिया में केवल इतना डिफरेंस होता है कि जो क्रिया है, संस्कृत में आप लोग पढ़ोगे तो वहां पर मूल धातु, धातु और क्रिया दोनों में अंतर डिफरेंस हो जाता है। यहां पर क्या होता है कि नहीं हो पाता। जैसे हम लोग पठ पढ़ते हैं, पठ मूल धातु हो गई, ठीक, पठ क्या हो गई? मूल धातु हो गई। तो अब यहीं पर पठती हो जाएगा, ये क्रिया हो जाएगी। तो ऐसे ही मूल धातु क्या होती है? क्रिया का जो मूल रूप होता है, क्योंकि पठति का मूल रूप पठ है, तो यहाँ जो क्रिया का मूल रूप है वो बेटा क्या कहलाता है हमारा, उसी को धातु कहते हैं। धातु के दो भेद हैं, नंबर एक मूल धातु और यौगिक धातु। मूल धातु मतलब जो उसका मूल होगा, जो ओरिजिन ओरिजिनल वैल्यू होगी वो मूल धातु हो जाएगी, और जो योग करके बनेगी वो कैसी हो जाएगी, यौगिक धातु हो जाएगी। तो यहाँ पर देखो मूल धातु क्रिया के अंत में हम केवल ना हटाकर मूल धातु बनाई जाती है, है ना। जैसे चल, भाई चलना था अब चल हो गई, पढ़ना पढ़ पढ़, ठीक। तो ऐसे करके ये जो हमारी क्रियाएं बनेंगी, जैसे खाना, पीना, करना, सोना, जाना। तो जहां से हम भाई क्रिया कब बनाते हैं, क्रिया आपने पढ़ा होगा कि ना, जिस जिन शब्दों के अंत में ना आए, ज़्यादातर आपने एग्जाम्पल ऐसे देख लिए होंगे, खाना, पीना, सोना, जाना, उठना, बैठना, तो ये सब क्या हो जाते हैं, क्रियाएं हो गई। और इनका मूल रूप क्या हो जाएगा, ना हटा दो तो वो हमारा मूल रूप हो गया। तो वही बताया गया कि जहां अंत में नाम हटाकर क्या बनाई जाती हैं, मूल धातु में बनाई जाती हैं, यह स्वतंत्र होती हैं। अब देखो यौगिक धातु में आते हैं, धातु शब्द के अंत में प्रत्यय लगाकर या दो क्रियाओं के मेल से या संज्ञा सर्वनाम विशेषण शब्दों के अंत में प्रत्यय लगाकर यौगिक धातु का निर्माण किया जाता है, ठीक। अब अच्छा ये बताओ, जैसे वाना प्रत्यय तुम लगा दोगे चल में, चल में तुमने वाना प्रत्यय लगा दिया तो क्या बन गया, चलवाना, है ना, खिलवाना, बनवाना। तो ऐसे करके क्या हो जाएगा, हम क्रियाओं को जब बनाते हैं प्रत्यय लगा के संज्ञा सर्वनाम विशेषण से, तो ये सब क्या कहलाते हैं हमारे, यौगिक धातु कहलाती हैं, ठीक। यहां तक अंतर समझ में आया? आगे चलें, देखो बेटा आगे देख लेते हैं हम लोग, समझ में आ रहा है ना, ज्यादा फास्ट तो नहीं हो रहा है, थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं क्योंकि बेटा टॉपिक कई सारे हैं हम लोगों के। तो देखो जो यौगिक क्रियाएं हैं बेटा, इनके मुख्यतः तीन भेद बताए गए। कौन सी? यौगिक धातुओं के। यौगिक धातुओं के मुख्यतः कितने भेद बताए गए? तीन प्रकार के भेद बताए गए। एक तो प्रेरणार्थक क्रिया हो गई, ठीक, एक प्रेरणार्थक क्रिया हो गई, दूसरी कौन सी हो गई, दूसरी यौगिक क्रिया हो गई, और तीसरी नाम धातु क्रिया हो गई। प्रेरणार्थक क्रिया, यौगिक क्रिया, नाम धातु क्रिया, ठीक। अब तीनों के बारे में पढ़ लेते हैं क्या क्या है। तो देखो प्रेरणार्थक क्रिया क्या होती है, जहां जो कर्ता है, कर्ता मतलब का क्रिया को संपादित करने वाला, जहां पर कर्ता किसी कार्य को स्वयं ना करके किसी अन्य से करवाए, है ना, किसी अन्य से करवाए, तो वहां पर वो क्रिया कैसी होती है, किसी अन्य को कार्य करने की प्रेरणा दे, किसी अन्य को कार्य करने की क्या दे, प्रेरणा दे, किसी अन्य से करवाए, तो वो बेटा वहां पर क्रिया हमारी कैसी हो जाएगी, प्रेरणार्थक क्रिया होती है। यह अकर्मक व सकर्मक दोनों ही हो सकती है। यहां से प्रश्न अगर बन गया कि भैया प्रेरणार्थक क्रिया होती है अकर्मक कि सकर्मक कि अकर्मक सकर्मक दोनों कि इनमें से कोई नहीं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा कि अकर्मक जो हमारी प्रेरणार्थक क्रिया है वो अकर्मक और सकर्मक दोनों प्रकार की होती है, ठीक।
इसे व्युत्पन्न धातु भी कहा जाता है। ठीक, कैसी धातु कहा जाता है? व्युत्पन्न। देखो व्युत्पन्न इसलिए कहा जाता है, कोई बड़ी चीज नहीं है, व्युत्पन्न समझ लो, क्योंकि ये बनाई जाती है ना। जैसे आपने यहां पर देखा कि जो क्रियाएं बनाई जाएं, देखो प्रत्यय लगाकर या प्रत्यय लगाकर इसमें जो बनाया जाए, प्रत्यय लगाकर बनाया जाए, मेल से संज्ञा सर्वनाम या विशेषण शब्दों के अंत में प्रत्यय लगाकर जो बनाए जाए, वो सारी क्रियाएं कैसी होंगी? व्युत्पन्न होंगी। भाई हम उनको उत्पन्न कर रहे हैं ना, कुछ शब्दों के मेल से प्रत्यय लगाकर उनको उत्पन्न कर रहे हैं, तो वो हमारी सारी क्रियाएं व्युत्पन्न क्रियाएं ही कहलाएंगी। तो इसको हम व्युत्पन्न धातु भी कहते हैं। धातु को व्युत्पन्न किया गया और उससे ये शब्द बन गया। ठीक, अब देखो जैसे लिखा है आपका प्रेरणार्थक क्रिया में यह है, मोहन ने नाई से बाल कटवाए। अब मोहन ने क्रिया कौन सी करी? कटवाने की। मोहन ने कौन सी क्रिया करवाई? कटवाने वाली। बाल कटवाए ना उसने, अब किससे कटवाए? तो प्रेरणा किससे, किसको दी? मतलब किससे? खुद तो उसने नहीं काट लिए। हाँ, जैसे उसने माता जी से चावल बनवाए, तो अब चावल उसने स्वतः नहीं बनाए, कर्ता ने उस क्रिया को स्वतः नहीं संपादित किया, कर्ता ने उस चावल को स्वतः नहीं बनाया, कर्ता ने क्या किया? माता जी से चावल बनवाए, मतलब किसी दूसरे से बनवाए, दूसरे को प्रेरणा दी, दूसरे से वो कार्य करवाया। तो यहाँ पर नौकर ने क्या किया? मालिक से पत्र लिखवाया। देखो वैसे हमेशा मालिक काम करवाता है, उदाहरण में देख लो, नौकर ने मालिक से काम करवा लिया है ना। तो ये होती है क्रिया की महत्ता। भाई साहब नौकर भी किसी दिन काम करवा लेता है मालिक से। नौकर ने क्या किया? मालिक से पत्र लिखवाया। तो नौकर ने लिखवाने की क्रिया कराई, किससे करवाई? मालिक से। क्या करवाया? पत्र लिखवाया। तो यहाँ पर भी दो कर्म है ना, एक हमारा पत्र हो गया मुख्य कर्म, मालिक हो गए गौण कर्म। ठीक, तो लिखवाया, लिखवाना, तो जहां पर ऐसी क्रियाएं हों वो बेटा हमारे सब क्या कहलाते हैं? प्रेरणार्थक क्रियाएं कहलाती हैं। अब देखो प्रेरणार्थक क्रियाएं दो प्रकार की हैं। प्रेरणार्थक क्रियाएं दो प्रकार की हैं। नंबर एक, प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया। तो प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया बेटा क्या होता है? जिन धातु के अंत में सीधा इतना याद रखो कि भाई साहब आना प्रत्यय लगाओ, ठीक, चलाना, सिखाना, है ना, सीखना। तो जहां सिखाना, चलाना, कटवाना, पढ़वाना, लिखवाना, तो कुछ में वाना लगा होगा, कुछ में आना लगा होगा। चलाना, पढ़ाना, लिखाना, अभी बता रहे थे ना, चलाना, देखो आना लगा है लास्ट में, तो जहां आना प्रत्यय लगा हो, सिंपल सा ये याद रखो, प्रेरणार्थक क्रियाएं जहां पर कर्ता स्वयं कार्य न करके किसी दूसरे को प्रेरणा दे, करवाए, वहां पर वो क्या होगा? प्रेरणार्थक क्रिया दो प्रकार की होगी, प्रथम प्रेरणार्थक, द्वितीय प्रेरणार्थक। प्रथम प्रेरणार्थक में क्या हो जाएगा? जहां आना प्रत्यय लगाओ, क्रिया के अंत में आना प्रत्यय लगाओ, वो प्रथम प्रेरणार्थक। वाना प्रत्यय जहां लगाओ वो द्वितीय प्रेरणार्थक। अब उसके एग्जाम्पल देख लो, जैसे चलाना, पढ़ाना, लिखाना, ठीक, और द्वितीय प्रेरणार्थक में चलवाना, पढ़वाना, लिखवाना, ठीक? तो जैसे राम राम जो है मोहन को साइकिल चलाना सिखाता है। सिखाने की क्रिया राम क्या कर रहा है? राम क्रिया कर रहा है सिखाने की, ठीक? मोहन को चलाना, तो साइकिल चलाना, चलाना भी तो चलाना क्रिया हो गई, साइकिल तो कर्म हो गया ना। तो चलाना जो है वो भी हमारा किसमें आ जाएगा? प्रथम प्रेरणार्थक में, ठीक? ऐसे ही चलवाना, राम मोहन से साइकिल चलवाता है, राम ने मोहन से साइकिल चलवाई, तो राम ने नहीं चलाई, चलवाई, तो चलवाना क्रिया किसमें आ जाएगा? हमारा द्वितीय प्रेरणार्थक में। यहां तक बेटा समझ में आया? सीधा सा ये याद रखो, जहां पर आना प्रत्यय लगा हो वो प्रथम प्रेरणार्थक है, जहां वाना प्रत्यय लगा हो वो द्वितीय प्रेरणार्थक है। कोई समस्या? दूसरे में चलते हैं हम लोग, यौगिक क्रिया, ठीक? तो यौगिक क्रिया क्या हो जाएगी? दो क्रियाओं के मेल से जो बनी क्रिया है वो यौगिक क्रिया कहलाएगी। यौगिक का मतलब जोड़ना है ना, अब दो क्रियाओं का जोड़ हो जाएगा तो यौगिक क्रिया हो जाएगी। तो देख लेते हैं भैया इसमें, इसे सम्मिश्रण धातु भी कहते हैं, उसको व्युत्पन्न धातु कहते थे। इसको कैसे कहते हैं? सम्मिश्रण, क्योंकि ये मिश्रित हो गई, दो क्रियाओं का योग हो गई। जैसे उठ जाना, उठना भी और जाना भी दोनों क्रियाएं हैं। अब ये दोनों क्रियाएं संयुक्त हो गई, उठना और जाना, उठ जाना, है ना, सोना और जाना, सो जाना। तो ये सारी क्रियाएं हमारी सम्मिश्र धातुएं हो गई और इन्हीं सम्मिश्र धातुओं को क्या बोला? यौगिक क्रिया। उठना बैठना, आना जाना, रोना धोना, खाना पीना, पढ़ना लिखना, ये दोनों देखो सम्मिश्रित हो गई। कुछ पढ़ना लिखना सीखो, है ना, तो पढ़ना लिखना क्या हो गया? हाँ, तो ये जैसे भी हैं ऐसे लिखे जाएंगे, खाना पीना, रोना धोना, आना जाना, उठ जाना, सो जाना, उठना बैठना, ये सब बेटा हमें देखो, हमें अच्छे लोगों के साथ उठना बैठना चाहिए। अब यहाँ पर दो क्रियाएं, उठना भी चाहिए बैठना भी चाहिए, है ना। कहने का तात्पर्य क्या है कि हमें उनके साथ रहना चाहिए, उठना बैठना चाहिए। तो उठना और बैठना दोनों क्रियाएं सम्मिश्र धातुएं हो गई, दो धातुओं का योग हो गया, दो क्रियाएं हो गई, तो यहाँ पर हमारी क्या हो जाएंगी? यौगिक क्रिया कहलाएंगी। यौगिक क्रियाएं समझ जाओगे, जहां दो क्रियाओं का सम्मिश्रण हो वो हमारी यौगिक क्रिया हो जाएंगी, है ना भाई। चलवाना, देखो मोहन ने या नौकर ने मालिक से पत्र लिखवाया, यहाँ पर दो क्रियाएं नहीं थी, यहाँ पर तो लिखवाने वाली क्रिया हो रही थी, लेकिन यहाँ पर उठना बैठना चाहिए, खाना पीना चल रहा है, जल्दी उठ जाना चाहिए, तो ये सब कैसे हैं? गणेश पढ़ता लिखता नहीं है, तो पढ़ता लिखता मतलब पढ़ना लिखना, ये दोनों क्रियाएं हो गई, तो ये बेटा भी हमारी क्या कहलाएंगी? यौगिक क्रियाएं कहलाएंगी, ठीक। क्रियाओं के भेद में समझ रहे हो ना आप लोग। आगे देखो, आगे आते हैं नाम धातु क्रिया।
नाम धातु क्रिया में देखो, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण शब्दों के अंत में आना या इयाना, आना शब्द निकले और या तो इयाना निकले, ठीक, ये प्रत्यय हैं हिंदी वाले, तो वो हमारे क्या कहलाते हैं, नाम धातु क्रिया का निर्माण होता है। जैसे फिल्म से फिल्माना, शर्म से शर्माना, ये शब्द थे, शर्माना हो गया। लात से क्या बन गया भाई साहब, लतियाना। तो यहां पर देखो इयाना निकल रहा है, है ना, शर्म से शर्माना, आना निकल रहा था, तो जहां आना इयाना ऐसा करके निकले तो ये सब बात से बतियाना, हाथ से हथियाना, तो ये सारे हमारे क्या कहलाएंगे, नाम धातु क्रियाएं हो जाएंगी, क्योंकि ये संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण शब्दों के अंत में आना या इयाना प्रत्यय हम लगा के बनाते हैं। अपना से अपनाना, बात से बतियाना, ठीक, गरम से गरमाना, गाली से गरियाना, है ना। तो ये शब्द क्या बन गए हमारे, नाम धातु क्रियाएं बन गई। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? कहां चला गया? अच्छा अच्छा, फोल्डर पे करें, ये वाला, हाँ, ये भी नाम धातु क्रिया पढ़ने लगा। गरियाना, बतियाना, लतियाना है, लतियाने का मुखा है लगता है। <laughs> तो बेटा देखो नाम धातु क्रियाएं आपकी हो गई है ना, नाम धातु क्रिया हो गई। अब नाम धातु क्रिया के बाद हम लोग और कुछ क्रियाएं हैं उनको डिस्क्राइब किया गया, तो पढ़ लेते हैं नाम धातु क्रिया में। उसके अलावा इसका उदाहरण देख लो, जैसे राम ने श्याम की जमीन हथिया ली, हथियाने की क्रिया किसने करी? हाँ तो भैया ये जो राम श्याम आते हैं ना, हिंदी ज़्यादातर क्या होता है, राम श्याम लोग उदाहरण दे देते हैं, है ना, राम ने कर दिया, श्याम ने कर दिया, सीता मीता गीता। अब यहाँ देखो राम को कितना बढ़िया दिखा दिया गया, राम ने श्याम की जमीन हथिया ली। अब हथियाना क्या हो गई, नाम धातु क्रिया हो गई, है ना। अब ये श्याम की जमीन है तो श्याम जमीन, ये दोनों हमारे कर्म हो गए। अब तो देखो ये हमारे नाम धातु क्रिया है। किसी ने पूछ ले, कोई पूछ ले कि भैया हथियाना कौन सी क्रिया है, बतिया रही है, बतियाना कौन सी क्रिया है, नाम धातु क्रिया है, ठीक है। कंफ्यूज बिल्कुल ना होइएगा, जहां पे आना इयाना ऐसा निकले तो वहां पे हमारा कौन सा क्रिया होगी बेटा, नाम धातु क्रिया होगी। अब देखो संयुक्त क्रिया कर पढ़, पढ़ते हैं हम लोग। संयुक्त क्रिया जहां एक मुख्य क्रिया के साथ अन्य सहायक क्रिया का प्रयोग होता है। जब हम इंग्लिश में पढ़ते हैं तो मेन वर्ब पढ़ते हैं ना, और मेन वर्ब के साथ क्या पढ़ते हैं, हेल्पिंग वर्ब, है ना। तो वही बताए, वही यहां पर है कि एक मुख्य क्रिया होगी और एक अन्य सहायक क्रिया का भी प्रयोग किया जाएगा। तो वहां पर जो उनसे संयुक्त हो वो संयुक्त क्रिया कहलाती है। जैसे दीपक पुस्तक पढ़ चुका होगा, ठीक, तो पढ़ना भी क्रिया है और चुका होगा फ्यूचर का टेंस है, भूतकाल की बात हो रही है, पढ़ चुका होगा, है ना। वैसे इंग्लिश में देखा जाए तो फ्यूचर परफेक्ट का है, पढ़ चुका होगा, तो यहां पर चुका होगा, ठीक। तो यहां पर क्या हो जाएगा, चुका होगा और पढ़ना, ये दोनों हमारे ये हेल्पिंग वर्ब हो गई, मतलब इसको हम बोलेंगे हिंदी में सहायक क्रिया। और बेटा ये हमारी क्या हो जाएगी, मुख्य क्रिया। पूनम पानी पी लेगी तो पीना और लेगी, ये दोनों क्या हो गए? क्रियाएं हो गई। तो जहां एक मुख्य क्रिया के साथ हमारी हेल्पिंग वर्ब या सहायक क्रिया का भी प्रयोग किया जाए, वहां बेटा क्या होता है, वो हमारी संयुक्त क्रिया कहलाती है। कैसी क्रिया कहलाती है वो? संयुक्त क्रिया कहलाएगी। कोई समस्या? देखो अच्छा, अब संयुक्त क्रिया के बाद हम लोग आते हैं पूर्वकालिक क्रिया में, जहां वाक्य में एक क्रिया समाप्त करके क्या होता है, जहां वाक्य में एक क्रिया समाप्त करके दूसरी क्रिया की शुरू होने के बारे में बताया जाए। मतलब एक क्रिया के समाप्त होने से पहले या एक क्रिया को समाप्त करके दूसरी क्रिया के शुरू होने के बारे में बताया जाए, ठीक, वहां हमारी कौन सी क्रिया हो जाएगी? पूर्वकालिक। मतलब एक क्रिया को समाप्त करके और दूसरी की क्रिया के होने के बारे में बताया जाए या प्रारंभ करने के बारे में बताया जाए। तो जैसे देखो, मोहन खाना खाकर पढ़ रहा है, तो मोहन क्रिया इस समय क्या कर रहा है? इस समय तो वो पढ़ रहा है, लेकिन इसके पहले उसने कौन सी क्रिया करी? खाना खाकर, है ना। वह खाना खाकर विद्यालय जाता है, तो उस इस समय तो विद्यालय जाता है, विद्यालय जा रहा है, वह खाना खाकर विद्यालय जा रहा है, तो विद्यालय जाने की क्रिया कर रहा है, लेकिन उसने उसके पहले कौन सी क्रिया करी? तो भाई साहब उसने कायदे से खाना खाया, उसके बाद वो विद्यालय गया, है ना। तो ये हमारा हो जाएगा, ये हमारी पूर्वकालिक क्रिया हो जाएंगी। सहायक क्रिया देखो, अभी आपने ऊपर पढ़ा, मूल क्रिया के साथ रहा है, रही, रहे, ये शब्द लगाकर हम सहायक क्रिया का निर्माण करते हैं। चुका, चुकी, है ना। जैसे देखो, मोहन पढ़ रहा है, मोहन अब पढ़ना क्रिया है, रहा है, रही है, ये तो आप लोगों ने उसमें भी पढ़ा होगा इंग्लिश में। अब भैया यहीं पे इंग्लिश होती है तो is M R का प्रयोग कर दिया जाता है, है ना, वाज वर का यूज कर देते हैं, हैज have का यूज कर दिया जाता है। तो ये सब आपके क्या हैं? हेल्पिंग वर्ब, सहायक क्रियाएं। वही हिंदी में हम लोग चुका, चुकी, है ना, रहा, रही, ये सब प्रयुक्त करते हैं, रहा था। इसके बाद एक लास्ट बेटा ये देख लो, इंपॉर्टेंट है थोड़ा, स्थिति बोधक क्रिया। अशोक अध्यापक है, अशोक क्या है? अध्यापक है। यहाँ पर स्थिति बोधक, स्थिति के बारे में बताया जा रहा है, उसकी पोजीशन बताई जा रही है। वह आईएएस है, वह डीएम है, वो एसडीएम है, तो ये उसकी स्थिति बताई जा रही है, तो वो स्थिति बोधक क्रिया हो जाएगी। तो यहाँ पर ये थोड़ा देखने वाली चीज़ है कि पूर्वकालिक क्रिया, जहाँ पर एक क्रिया समाप्त करके दूसरी क्रिया का होना बताया जाए, खाकर चला गया, पढ़कर सो गया, है ना, तो ये सारी चीज़ें आपकी पूर्वकालिक में आ जाएंगी। सहायक क्रिया आपको पता ही है, रहा, रही, रहे, इनका प्रयोग किया जाए। इसके बाद स्थिति बोधक में आपका आ जाएगा अशोक अध्यापक है, ठीक। ये क्रिया बेटा यहाँ से क्या हो गई?
क्रिया चैप्टर आपका हो गया समाप्त, ठीक। अब इसके करवाएंगे हम लोग किसी दिन क्वेश्चंस क्रियाओं के, तो तब तक इसको एक बार फिर पढ़ लोगे आप लोग, यूट्यूब के थ्रू देख लोगे। इसके बाद जब हम इसका रिवीजन स्टार्ट कराएंगे तो रिवीजन में आप लोगों को ये चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी, ठीक। तो दोबारा एक बार उसमें हम लोग फिर से रिवाइज कर लेंगे। अब देखो हम लोग नेक्स्ट चलते हैं कारक में, ठीक। कारक सबसे अच्छा टॉपिक है वैसे। बेसिकली संस्कृत में जब हम पढ़ाएंगे कारक तो इतनी जल्दी नहीं होगा, संस्कृत में तो थोड़ा समय लगेगा, क्योंकि हिंदी में आप लोगों को कारक और विभक्तियाँ जो भी आएंगे वो कुछ कम है, मतलब सरल हैं, लेकिन संस्कृत में आप लोगों को पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा, क्योंकि संस्कृत में चीज़ें संस्कृत से ली गई कारक विभक्तियाँ, है ना, तो उसमें कैसे क्या है वो हम संस्कृत वाली क्लास में बताएंगे। अभी हम हिंदी के पर्पज से देख लेते हैं कि कारक और विभक्तियां या इसमें कैसे क्या है। तो देखो कारक क्या है, संज्ञा सर्वनाम का वाक्य के अन्य शब्दों विशेषकर क्रिया से जो संबंध बताए, ठीक, तो वो क्या, वो शब्दों को हम कारक कहते हैं, ठीक। संस्कृत में कहा गया क्रिया जनकत्वम कारकत्वम, क्रिया का जो जनक है वो कारक है। क्रियान्वयित्वम कारकत्वम मतलब जो क्रिया का अन्वय करे वो कारक है। तो सीधा सा हिंदी में ये समझो, जब हम संस्कृत में पढ़ाएंगे तब देखना, अभी ये समझो कि भैया जो क्रिया से संबंध बताए, जो क्रिया से संबंध बताए वो शब्द हमारे क्या कहलाते हैं, कारक कहलाते हैं, ठीक। तो देखो इन्हें बेटा परसर्ग भी कहते हैं। कारक के यहाँ आठ भेद बताए गए, संस्कृत में ऐसा नहीं है। संस्कृत में कारक के कितने भेद हैं, ठीक, संस्कृत में छह भेद हैं। कारक संस्कृत में कितने बताए गए, छह। कोई संस्कृत में पूछ ले कारक कितने हैं, छह हैं। हिंदी पढ़ रहे हैं, हिंदी में जरूर याद रखना, हिंदी में आठ कारक हैं। हिंदी में कारकों की संख्या कितनी है, सीधा सा एक क्वेश्चन आ जाएगा, कारकों की संख्या है बताओ। तो कारक बेटा कितने हैं, आठ हैं। ये चीज नोट कर लो, याद रखने वाली है। क्रिया से जो संबंध बताएं वे कारक हैं, इन्हें परसर्ग भी कहते हैं। तीन चीजें मिली, क्रिया से संबंध बताने वाले को कारक, परसर्ग कहते हैं, और इसके भेद कितने हैं, आठ हैं। तीन चीजें क्लियर हो गई। इसके बाद देखो कारक कितने हैं हमारे, आठ, ठीक। आठों देख लेते हैं हम लोग। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, ये सब देखे होंगे आप लोगों ने पहले भी। अब एक बार फिर से पढ़ लेते हैं हम लोग। देखो ये नंबर एक हो गया आपका कर्ता कारक, ठीक, कर्म कारक, करण, संप्रदान, है ना, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन, आठ कारक हो गए। अब इनके परसर्ग जो चिन्ह हैं वो भी देख लेते हैं। तो कर्ता का चिन्ह क्या होता है? ने। आपने शुरू से ऐसे देखा होगा, कर्ता ने, कर्म को, करण से के द्वारा। तो कर्ता का जो चिन्ह है वो ने है। मतलब जैसे राम ने पुस्तक पढ़ी, राम ने पढ़ने की क्रिया करी, किसको पढ़ा? पुस्तक को पढ़ा। तो राम ने, हमने अर्थ क्या उसका, ने कौन सा चिन्ह लगाया? कर्ता में ने। और कभी-कभी ने का प्रयोग नहीं भी करते हैं, राम जाता है तो यहाँ पर तो ने का प्रयोग नहीं किया गया। तो कर्ता में क्या होता है कि जो परसर्ग या विभक्ति हैं तो प्रयोग कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, लेकिन ये वाक्य के अकॉर्डिंग हमें समझना होगा, ठीक। तो कर्ता का चिन्ह क्या है कोई पूछे तो ने। इसके बाद कर्म को, करण का होता है से के द्वारा, संप्रदान का होता है के लिए, ठीक, अपादान का होता है के से अलग होने पर। भाई जैसे मान लो ये वृक्ष है, ठीक, अब वृक्ष से अगर पत्ते गिर रहे हैं तो ये पत्ते क्या हो रहे हैं? वृक्ष से अलग हो रहे हैं। तो जहां पर से, जैसे आप कह दो वृक्ष से पत्ता गिरता है, वह घोड़े से गिरता है, मैं घोड़े में चढ़ा नहीं चढ़ पाया, गिर गए कायदे वाले। अब जब गिरते हैं तो घोड़ा से तो अलग हो गए ना, वो पेड़ पे चढ़े, पेड़ से गिर गए, तो पेड़ से क्या हुआ, एक ऑब्जेक्ट था उससे कोई वस्तु अलग हो गई। गंगा हिमालय से निकली तो गंगा हिमालय से निकल आई ना, हिमालय पे ही तो नहीं बनी रही। तो जहां से कोई चीज अलग हो वहां पर अपादान कारक होता है, ठीक। अपादान कारक होगा, पंचमी विभक्ति लगाएंगे, कारक अपादान होगा, चिन्ह क्या होगा, से या के द्वारा। तो यहां पर देख लो, कर्ता का चिन्ह होता है ने, कर्म को करण से के द्वारा, संप्रदान से या के द्वारा, दोनों। वह चाकू से सेब काटता है तो चाकू से, वह कलम के द्वारा लिखता है तो से भी प्रयोग कर सकते हैं के द्वारा। ये वाक्य के अकॉर्डिंग रहेगा ना, ये वाक्य पे डिपेंड करता है, हम से करते हैं या के द्वारा यूज करते हैं। अपादान से अलग होने के अर्थ में संबंध बेटा काकी के, रारी रे, जैसे मेरा, मेरी, मेरे, राम का, राम की, राम के, मोहन का, मोहन की, मोहन के, मोहन का पुस्तक, ए, मोहन का मोबाइल, मोहन की पुस्तक, मोहन की कलम, है ना, मोहन के भाई, मोहन के पिताजी, तो काकी के, रारी रे, मेरी पुस्तक, मेरा अ, मोबाइल, मेरे अ, भाई या मेरे अ, दोस्त। तो ऐसे करके हम लोग क्या करते हैं, संबंध बताते हैं ना। तो जहां संबंध बताया जाए उसका चिन्ह हो जाएगा काकी के, रारी रे, नानी ने। अधिकरण का क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पर। अधिकरण का मतलब होता है बेस, जिस बेस में कर्ता, जिस आधार में, या कर्ता को क्रिया को, कर्ता जो क्रिया को संपादित करता है उसका जो भी आधार होता है that is अधिकरण कारक, मतलब जो बेस है। जैसे आ, हम कह दें कि मैं छत पर टहल रहा हूं, तो मैं क्या कर रहा हूं, देख लो यहां पर मैं क्या कर रहा हूं, एक भैया व्यक्ति है, ये छत पर टहल रहा है, अच्छा सा बना लेते हैं कोई, ठीक। अब मैं छत पर टहल रहा हूं, तो भैया मैं हो गया कर्ता, टहलना हो गई क्रिया, ये हो गई हेल्पिंग वर्ब सहायक क्रिया। अब देखो कहां पर टहल रहा हूं, छत पर। तो क्रिया से संबंध क्या बताया जा रहा है कि जो करता है वो क्रिया को संपादित करने के लिए संबंध क्या बताया गया, क्रिया से संबंध की टहलने की क्रिया तो हो रही है, लेकिन कहां पे, छत में। तो छत पर की क्या हो जाएगी, यहां पर अधिकरण कारक हो जाएगा। देखो पर शब्द आ गया, तो मैं या पर हम किसमें प्रयुक्त करेंगे चिन्ह, अधिकरण कारक में। और हे, ओ, अरे, हे राम, अरे राम, ओ राम, है ना, हाँ, ओ माधव, अरे माधव, हे माधव। तो ये सब बेटा जहां हम संबोधन का प्रयोग करते हैं ना, मतलब एक संबोधन, संबोधन का प्रयोग किया जाता है, इसका चिन्ह ये देखो होता है संबोधन, संबोधक सूचक चिन्ह होता है ना ये वाला। तो यहां पर जो संबोधन, यहां पर हमारा संबोधन कारक हो जाएगा, ठीक। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? संबोधन कारक यहां हो जाएगा। अब इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं, प्रमुख तथ्य, मुख्य तथ्य देख लेते हैं भैया कि कर्ता कारक क्या होगा, कहीं चिन्ह हमने का प्रयोग करेंगे, कहीं ने का प्रयोग नहीं होगा, है ना। तो देखो बेटा, कर्ता कारक की विभक्ति ने का प्रयोग क्या करते हैं, केवल भूतकालीन समर सकर्मक क्रियाओं में ही किया जाता है। मतलब जो वैसे ने का प्रयोग, जैसे राम लिखता है तो राम इस समय प्रेजेंट में काम कर रहा है, है ना, वर्तमान काल में काम कर रहा है, तो राम लिखता है, राम पत्र लिखता है, तो वहां तो हम ने नहीं लगाएंगे। लेकिन राम ने रावण को मारा था, तो अब यहां पर क्या किया, ये भूतकालीन बात हो गई ना, आज तो नहीं मारा राम ने रावण को, ये तो बहुत प्राचीन बात हो गई। तो मतलब जहां भूतकालीन बात हो वहां पर देखो शुद्ध लिखा हुआ है, जहां केवल भूतकालीन सकर्मक क्रियाओं में ही क्या करते हैं हम, ने का प्रयोग किया जाता है। केवल भूतकालीन सकर्मक क्रियाओं में ही ने का प्रयोग किया जाता है। अंतर स्पष्ट हो गया, कब ने लगाएंगे कब ने नहीं लगाएंगे। जब क्रिया वर्तमान काल या भविष्य काल में आती है तो ने विभक्ति का या ने परसर्ग का या ने चिन्ह का, चिन्ह लगा सकते हो, परसर्ग बोल सकते हो, विभक्ति बोल सकते हो, तो जो ने चिन्ह है उसका बेटा क्या हो जाता है, लोप हो जाता है, ठीक। वही तो लिखा गया। जैसे राम ने पाठ पढ़ाया, अब ये भैया भूतकालीन सकर्मक क्रिया है, तो राम ने क्या किया, पाठ पढ़ाया, तो पढ़ाने की क्रिया करी तो यहाँ पर ने आ गया, है ना, यहाँ ने का प्रयोग किया। लेकिन राम अगर इस समय पढ़ाता है, जैसे हम कोई कह दें कि सर ने हिंदी पढ़ाई, तब अगर भूतकालीन बात है तो आप ने का प्रयोग करोगे। अब सर हिंदी पढ़ाते हैं तो क्या हो जाएगा? तब तो सर ने हिंदी पढ़ाते हैं ऐसा तो नहीं कहेंगे। तो यहाँ पर कर्ता तो सर ही रहेंगे। तो ऐसे करके राम पाठ पढ़ाता है में वर्तमान काल है, इस वजह से यहाँ पर आपकी कौन सी चिन्ह हम प्रयोग नहीं करेंगे, परसर्ग का प्रयोग नहीं करेंगे, विभक्ति को नहीं लगाएँगे। बेटा बात क्लियर हुई? आगे चलते हैं हम लोग। कारक व संप्रदान कारक जो सॉरी कर्म कारक है और संप्रदान कारक है, दोनों के विभक्ति चिन्ह को हैं। जैसे कर्ता ने कर्म को, है ना, संप्रदान के लिए या को, को या के लिए दोनों होते हैं। तो चिन्ह को है, कर्म कारक की विभक्ति का प्रयोग कर्म के साथ किया जाता है। अब कर्म कारक की जो विभक्ति होगी उसका प्रयोग या उसका जो चिन्ह होगा वो कर्म के साथ प्रयुक्त करेंगे। जब कोई वस्तु, देखो बेटा, जैसे राजा ब्राह्मण को दान देता है, तो जब कोई वस्तु किसी को दान में दी जाए तो वहाँ पर संप्रदान कारक होता है। क्योंकि देखो एक अंतर होता है, क्योंकि दान में जो कोई वस्तु दे दी जाती है वो कभी ली नहीं जाती, है ना। अगर किसी ने दान में किसी को कंबल दे दिए तो क्या देखा है कि आपने कि सर्दी के बाद वो अपने कंबल वापस ले लेता हो, है ना? ऐसा तो नहीं होता। दान में किसी ने किसी को कोई चीज़ दे दी तो आप किसी को नहीं देखे होंगे कि अपना वापस मांग ले। अगर कोई किसी को वैसे दे रहा है जहाँ उसको उससे वो ले लेता है, वहाँ फिर हम संप्रदान कारक नहीं करेंगे, वहाँ कर्म कारक आएगा। ठीक, जैसे मान लो आ जाए कि मोहन धोबी को कपड़े प्रेस करने के लिए देता है, तो बेटा यहाँ देख लो भाई साहब, अब यहाँ मोहन ने प्रेस करने के लिए दे दिया, किसको? प्रेसमैन को, <laughs> मतलब जो है धोबी को, है ना। तो अब होगा क्या वहाँ पे कि तो उसने दे तो दिया लेकिन अपने कपड़े वापस ले लेगा कि नहीं ले लेगा? भाई धोबी को अगर उसने प्रेस करने के लिए दिए हैं तो वो वापस ले लेगा। तो यहाँ पर धोबी को क्या हो जाएगा? कर्म कारक, धोबी में कर्म कारक आ जाएगा। लेकिन अगर कोई कह दे कि वह गरीबों को कपड़े देता है, तो अब वह गरीबों को कपड़े देता है मतलब गरीबों के लिए कपड़े दान में दे रहा है, गरीबों को कपड़े बांट रहा है, तो यहाँ पर संप्रदान कारक आ जाएगा। दो अंतर समझ लेना। कर्म कारक, हाँ, संप्रदान कारक से वस्तु देकर वापस नहीं ली जाती है, तो यहाँ पर वस्तु देकर वापस नहीं ली जा रही है, अतः यहाँ संप्रदान हो गया। जहाँ वस्तु देकर वापस ली जाए वहाँ कर्म कारक हो जाएगा। ठीक, ये इसके अर्थ, ये इसके एग्जाम्पल हो गए कुछ। तो जैसे जहाँ करण कारक, जैसे करता है राम ने रावण को मारा, तो यहाँ कर्म है, रावण को मारा। राधा ने पुत्र को वस्त्र पहनाए तो पुत्र को पहनाए, तो यहाँ पर कर्म कारक हो जाएगा। दीपक ने धोबी को कपड़े दिए तो कपड़े भैया वो ले लेगा, इस वजह से क्या हो जाएगा? कर्म कारक हो जाएगा। ठीक, आगे देखो, देखो वही चीज बताई गई, संप्रदान कारक का शाब्दिक अर्थ है देना, संप्रदान कारक का शाब्दिक अर्थ है देना या संपूर्ण रूप से दे देना, ठीक। अनुराग ने भूखे को भोजन दिया, तो यहाँ पर जो अनुराग भैया हैं उन्होंने क्या कर दिया, भूखे को भोजन दे दिया। अब भैया हुआ क्या कि जब भूखे को भोजन दे दिया तो अब उनसे भोजन की उम्मीद तो करेंगे नहीं, तो अब उन्होंने दान में दे दिया कि जाओ भैया खाओ पियो जाके, है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, संप्रदान कारक हो जाएगा। भूखे को चिन्ह तो यहाँ भी को निकल रहा है, लेकिन ये कर्म कारक नहीं होगा, यहाँ कौन सा कारक हो जाएगा, संप्रदान। मान लो क्वेश्चन आ जाए ये कि भूखे को, तो आपको लगेगा कर्ता ने कर्म को, तो यहाँ कर्म कारक होगा, लेकिन यहाँ कर्म नहीं होगा, यहाँ संप्रदान कारक होगा। आगे चलें, करण कारक में बेटा क्या होता है, देखो करण कारक व अपादान कारक दोनों के विभक्ति चिन्ह देखो क्या होते हैं, दोनों के विभक्ति चिन्ह से हैं। अब करण कारक में क्या होता है कि जहाँ हम किसी वस्तु की सहायता ले रहे हो वहाँ करण हो जाता है, और जहाँ कोई वस्तु किसी व्यक्ति या वस्तु से अलग हो रही हो वहाँ पर अपादान हो जाता है। चिन्ह दोनों के क्या हैं, से। तो जहाँ देखो साधन का प्रयोग किया जाए, साधन लगभग निर्जीव होगा, जैसे वो चाकू से फल काटता है तो फल को काटने की क्रिया वो किससे के द्वारा कर रहा है, चाकू के द्वारा कर रहा है, मतलब चाकू का प्रयोग कर रहा है। मैं कलम से लिखता हूँ तो मैं क्रिया क्या कर रहा हूँ, लिखने की क्रिया कर रहा हूँ, लेकिन किससे लिख रहा हूँ, कलम से। तो हमने साधन किसका प्रयोग किया, कलम का। तो ये कलम में क्या हो जाएगा, करण कारक हो जाएगा, ठीक। वही देखो एग्जाम्पल दे दिए गए, पंकज चाकू से फल काटता है, सोवन हवाई जहाज से दिल्ली जाता है, हेल्प ले रहा है भाई साहब, वो साधन किसका प्रयोग कर रहा है, हवाई जहाज का, ठीक। आंखों से अंधा है, जहां पर कोई विकार उत्पन्न हो वहां पर भी क्या होता है, आपका करण कारक होता है, ठीक। अच्छा आगे देखो, देखो अपादान कारक का प्रयोग अनेक परिस्थितियों में किया जा सकता है। जैसे कारण बताने के लिए आप अपादान का प्रयोग करें, शिक्षा या सीखना इसके लिए आप अपादान का प्रयोग करेंगे। प्रश्न आ जाएंगे, मैं गर्मी से परेशान हूं, बात सही है ये, है ना, मैं गर्मी से परेशान हूं, तो इसमें कौन सा कारक है, अपादान कारक है। तो क्योंकि कारण है, रीजन है, मैं परेशान हूं क्यों, क्योंकि भैया गर्मी बहुत ज़्यादा है, है ना। तो रीजन अगर कहीं बताया जाए, कारण बताया जाए, तो वहां पर आप क्या करोगे, अपने प्रश्न पत्र में उसको अपादान कारक टिक करके आओगे, नहीं तो से देखोगे, कर्ता ने कर्म को करण से या के द्वारा, तो से जहां दिखा आप इसमें करण कारक लगा दोगे तो करण नहीं होगा, अपादान होगा, ठीक। आगे देखो, जहां शिक्षा या सीखना, सीता गुरु जी से नृत्य सीखती है, तो जहां सीखना या शिक्षा दी जाए वहां पर भी आपका अपादान कारक होगा। जहां दूरी बताई जाए, शुरुआत बताई जाए, शर्म या लाज बताई जाए, डरना, तुलना, भिन्नता, ये सब बेटा जो चीज़ें बताई जाएं, यहाँ ये जो जो चीज़ें आए ये इन सब में करण कारक ना होके कौन सा कारक होगा? अपादान कारक होगा। कौन सा कारक होगा? अपादान कारक होगा। ठीक, जैसे तुलना की जाए कि श्यामा सीता से सुंदर है, अब यहां पर अगर तुलना कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा? हाँ, तो से तो आ रहा है, लेकिन बेटा यहां अपादान कारक हो जाएगा। समझ में आया? ठीक, आगे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट देखो, संबंध कारक आप लोगों को पता ही है, दो पदों में संबंध बताने वाला कारक हमारा क्या होता है? संबंध कारक होता है। ठीक, जहां संबंध बताया जाए। कारक की विभक्तियों का अधिकतर प्रयोग, संबंध कारक का जो है विभक्तियों का अधिकतर प्रयोग सर्वनाम शब्दों के साथ किया जाता है, है ना। जैसे हमारा, तो ये देखो रा, री, री, की, है ना, का, की, के, है ना, आपका, आपके, राम का, राम की, तो ये बेटा सब हमारे क्या हो जाएंगे? संबंध बोधक हो जाएंगे। इसमें हमारा कौन सा आ जाएगा? संबंध कारक आ जाएगा। ये बताना अपना, ये तो बिल्कुल समझने वाली बात है कि जहां का की के ऐसा संबंध निकले वहां पर आपका क्या हो जाएगा? संबंधवाचक हो जाएगा। आगे देखो, अधिकरण में हमने बताया, देखो मेरा भाई, मेरा, तो ये रा, तो मेरा भाई है, यहाँ संबंधवाचक है, संबंध कारक है। कौन सा कारक है? संबंध कारक है। उसकी, का की के निकल रहा है, ये संबंध कारक है। ठीक, अधिकरण कारक में क्या हो जाएगा? इस कारक का प्रयोग अधिकतर वाक्य शुद्धि में किया जाता है और अधिकतर ऊपर शब्द के साथ स्थान पर शब्द का प्रयोग होता है। तो भैया पर जहां होगा, जैसे ऊपर शब्द के स्थान पर पर शब्द का प्रयोग होता है। जैसे आज बजट के ऊपर बहस होगी, तो बजट के ऊपर बहस नहीं होगी, बजट पर बहस होगी, है ना। बजट पर बहस होगी मतलब ऐसा नहीं है कि आप बजट के ऊपर करेंगे, तो ऊपर शब्द की जगह ज्यादातर पर शब्द का प्रयोग होता है। चिड़िया पेड़ में बैठी है, में नहीं लगाएंगे, चिड़िया चिड़िया पेड़ पर बैठी है। तो बेटा ये चीजें आपकी थी कुछ कारक से रिलेटेड। ठीक, इसको एक बार पीडीएफ आप लोग टेलीग्राम चैनल पे जाइएगा, जो लोग ना गए हों अभी एक बार फिर ज्वाइन कर लीजिए उसको, वहाँ पर आपको पीडीएफ उपलब्ध करवा दी जाएगी। बेटा पढ़ो इसको, जितना यहाँ समझ लो, फिर इसके बाद अपना खुद से पढ़ो थोड़ा बहुत, है ना। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी कि भैया अंतर क्या है। इसके बाद जब प्रैक्टिस करवाएंगे तो आप लोगों को फिर उसमें भी समझ में आ जाएगा। देखो दो वस्तुओं में जब आपस में स्पर्श होता है, एक दूसरी चीज़ें आपस में स्पर्श हों, एक दूसरे से संबंधित हों, तो वहाँ पर शब्द का प्रयोग होता है। जब दो वस्तुओं के मध्य स्थान होता है, एक दूसरे से संबंधित नहीं होती, वहाँ ऊपर का प्रयोग होता है। जैसे मैं छत के ऊपर हूँ, ठीक, तो छत के ऊपर हूँ, यहाँ पर क्या है, ये हमारा अशुद्ध हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भैया छत के ऊपर हूँ तो हमारे बीच में थोड़ा गैप तो है नहीं, छत पे ही तो खड़ा हूँ, हमारे और छत के मध्य में आ, कोई गैप तो नहीं है ना। तो हम क्या करेंगे, पर का प्रयोग करेंगे। कि किसका प्रयोग करेंगे? पर का। ठीक, बात समझ में आई? अच्छा, आगे बेटा देखते हैं संबोधन कारक। संबोधन में जब हम संबोधित करते हैं किसी को, वहां संबोधन कारक होता है। सदैव वाक्य के प्रारंभ में होता है, जैसे अरे कहाँ जा रहे हो, तो हे अरे, हे राम तुम कहाँ जा रहे हो, तो हे राम लिखें या अरे लिखें। ये देखो संबोधन, इसमें ये याद रखना संबोधन जो ये चिन्ह होता है इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक, बच्चों मेरे पास आओ, तो यहाँ पर देखो संबोधन का चिन्ह किया गया प्रयोग, तो ये बेटा हो जाएंगे आपके कौन से, संबोधन कारक हो जाएगा। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत? अच्छा चलो दस मिनट इसमें देख लेते हैं। देखो आपने देखा होगा लिंग, ठीक, अब जो ये आपने टॉपिक लिंग पढ़ा होगा, इसमें क्या है कि ये हमें उसका बताता है कि ये पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है या नपुंसकलिंग है, है ना। तो जहां पर इनका भेद बताया जाए, लिंग का शाब्दिक अर्थ है चिन्ह, अर्थात जो शब्द स्त्री या पुरुष जाति का बोध कराते हैं वो क्या कहलाते हैं, लिंग कहलाते हैं। अब देखो लिंग के दो भेद हैं, एक तो पुल्लिंग और दूसरा स्त्रीलिंग। तो अब देखो कौन पुल्लिंग होगा कौन स्त्रीलिंग होगा, उनके बारे में बता देते हैं। तो देखो जैसे आपका कुछ शब्द हैं जो प्रायः हमेशा किसमें होते हैं बेटा, पुल्लिंग में ही होते हैं। देखो एक तो नाम से आपको स्पष्ट हो जाएगा, प्रशांत महासागर, तो ये कैसा है? हाँ पुल्लिंग है भाई, प्रशांत नाम से नहीं स्पष्ट हो रहा है। महासागर, तो कुछ महासागरों के नाम हो गए, कुछ देशों के नाम हो गए, जैसे भारत, नेपाल, जापान, चीन, ये कैसा है? ये सब पुल्लिंग है। लेकिन श्रीलंका, श्रीलंका कैसा है? स्त्रीलिंग है। हाँ अगर कभी कोई आ जाए कि श्रीलंका कैसा है, हाँ तो श्रीलंका जब कोई वाक्य में प्रयोग करते हैं कि श्रीलंका ऐसी है, है ना, श्रीलंका सोने की नगरी थी, तो हम लोग वहां पर क्या करते हैं, क्रिया का प्रयोग कैसा करते हैं, स्त्रीलिंग वाली करते हैं। अब यही भारत के विषय में कहना हो, भारत ऐसा देश है, तो यहां पर क्या करते हैं हम, स्त्रीलिंग का प्रयोग नहीं करते ना, तो ये सब हमारे पुल्लिंग में आ जाते हैं। ग्रहों के नाम जो हैं, यम, सूर्य, चंद्रमा, ये सब हमारे कैसे हैं, हाँ, और पृथ्वी हमारी कैसी है? स्त्रीलिंग है। जो पृथ्वी है वो हमारा स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक। अनाज व दालों के नाम, गेहूं, जौ, चना, गेहूं, चना, जौ, बाजरा, ये सब पुल्लिंग है। बाकी देखो मक्का, सरसों, अरहर, अरे कोई शब्द हो उसका वाक्य प्रयोग कर लिया करो, खुद पता चल जाएगा कि ये स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, ठीक। वृक्षों के नाम, पर्वतों के नाम, धातुओं, नगों, रत्नों के नाम, ये सब बेटा हमारे कैसे आ जाएंगे? पुल्लिंग में आ जाएंगे। केवल कुछ इसके अपोजिट वो देख लो जो अपवाद हैं, खेजड़ी, नीम, इमली, तो ये तो नाम से ही लग रहे होंगे ना स्त्रीलिंग। खेजड़ी, नीम, इमली, ये सब स्त्रीलिंग है। बरगद, आम, है ना। इसके बाद देखो सोना, पीतल, तांबा, नीलम, मोती, जितने भी ये हमारे धातु हैं ये सब किसमें कहलाएंगे? पुल्लिंग में आएंगे, केवल चांदी और मणि को छोड़ के, है ना, चांदी और मणि को छोड़ के सब किसमें आ जाएंगे? पुल्लिंग में। इसके बाद देखो द्रव्यवाचक में कुछ आ जाएंगे, द्रव्य पदार्थों के नाम हैं वो भी हमारे पुल्लिंग में होंगे। दो ही प्रकार के हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। तो कुछ को पुल्लिंग में डिवाइड कर दिया गया, कुछ को स्त्रीलिंग में कर दिया गया। पुल्लिंग वाले देख लेते हैं, इसमें द्रव्य पदार्थ हैं और या तो जो वारों व महीनों के नाम हैं वो सब आपके किस में आते हैं? द्रव्य पदार्थ में दही, दूध, पानी, पेट्रोल, ये सब पेट्रोल, पानी, दूध, दही, ये सब पुल्लिंग है। कैसे हैं? और चाय हो गया, कॉफी हो गई, लस्सी हो गई, शराब हो गई, स्याही हो गई, ये सब कैसे हैं? स्त्रीलिंग है, ठीक। वारों व महीनों के नाम सोमवार, रविवार, सावन, कार्तिक, मार्च, दिसंबर, ये सब बेटा हमारे पुल्लिंग में आ जाएंगे। जनवरी स्त्रीलिंग में आ जाएगा, फरवरी स्त्रीलिंग में आ जाएगा, मई स्त्रीलिंग में आ जाएगा, ठीक। तो इनके अपवाद को देख लेना कि भैया जनवरी हमारा नहीं आएगा पुल्लिंग में, जनवरी स्त्रीलिंग में आ जाएगा। सभी समासों के नाम तथा ई री वर्णों को छोड़कर से सभी वर्ण जो हैं पुल्लिंग होते हैं, ठीक। जितने भी समासों के नाम हैं, है ना, तो वो सब हमारे जैसे बहुव्रीहि, तो बहुव्रीहि में ई है, इकारांत है, तो ई ई री वर्णों को छोड़ के बाकी जितने भी होंगे, जैसे तत्पुरुष, तो बेटा तत्पुरुष में देखो ई या री तो नहीं निकल रहा है ना, तो ये हमारा कैसा हो जाएगा? पुल्लिंग हो जाएगा। अव्ययी कैसा हो जाएगा? ई निकल रहा है, स्त्रीलिंग हो जाएगा, ठीक। ऐसे चलते हैं हम लोग। इसके बाद देखो निम्न प्रकार के शब्द प्रायः स्त्रीलिंग में, ये हमेशा स्त्रीलिंग में प्रायः रहते हैं। ऋतुओं के नाम हैं, गर्मी, सर्दी, पतझड़, ये स्त्री ऋतुओं के हो गए। तिथि या झीलों के, नदियों के नाम हो गए, ये आपके सब स्त्रीलिंग में आ जाएंगे। बस केवल सतलज और सिंधु ये पुल्लिंग में आ जाएंगे। भाषाएं, बोलियां, ये सब लिपियों के नाम, ये सब क्या होंगे? स्त्रीलिंग में होंगे, ठीक।
अच्छा अब इनमें परिवर्तन करने को आ जाता है तो लिंग परिवर्तन के नियम क्या होते हैं? देखो, इतना थोड़ा और बचा है, देख लो। अकारांत पुल्लिंग शब्द में जब हम आ या ई या नी, आनी, ई का ऐसे लगा देते हैं, शिष्य से शिष्या बना दिया, हरिण से हरिणी बना दी, शिक्षक से शिक्षिका बना दिया, नर से नारी बना दी, है ना? तो ये देखो, बनाते हैं, पुल्लिंग पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बना देते हैं, प्रत्ययों का प्रयोग करके, आ, ई, नी, आनी, ई का, इनमें से कोई एक लगा दिया, जैसे नट से हमने क्या बना दिया? नटनी बना दिया, नी प्रत्यय लगा दिया, है ना? मोर से मोरनी बना दिया, हंस से हंसनी बना दिया, देवर से देवरानी, यहाँ देखो आनी प्रत्यय लगा दिया, इका प्रत्यय लगा दिया, नायक से नायिका बन गया, ठीक? मोर से मोरनी, नी प्रत्यय लगा दिया। तो ऐसे करके बेटा जहां जहां ये प्रत्यय लगे तो ये जो जो प्रत्यय का हम प्रयोग करेंगे तो ये एक स्त्रीलिंग बनाने के लिए करेंगे, मतलब इनमें क्या हो जाएगा, इसके आपके दो प्रकार के हो जाएंगे, शब्द के से हम स्त्रीलिंग बनाना, मतलब पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाना, और अगर ऐसे ही स्त्रीलिंग दिया गया हो तो उससे हम पुल्लिंग बना लेंगे, ठीक। तो ये हमारे बनाने के नियम हो गए। सब में वही प्रत्यय लगा के ही बनेंगे, किसी में हम प्रत्यय लगा देंगे ये वाले ई, या, त्रि, ठीक। ऐसे जैसे लोटा लुटिया, ईया प्रत्यय लगा दिया, बूढ़ा से बुढ़िया ईया लग गया, कर्ता से कर्त्री बन गया, त्रि प्रत्यय लगा दिया, ठीक। तो वक्ता से वक्त्री बन गया, त्रि प्रत्यय लगा दिया, अभिनेता से अभिनेत्री। तो ऐसे करके जो हम त्रि प्रत्यय का प्रयोग करके बनाते हैं वो सब हमारे क्या कहलाएंगे, स्त्रीलिंग बन जाएंगे, ठीक। तो ये बनाना सीखो, एग्जाम्पल देखो, जहां भी एग्जाम्पल मिले उससे देखो कि हमने कौन से प्रत्यय का विधान करके इसको बनाया, ठीक। ऐसे मान प्रत्यय मति प्रत्यय बना दो, श्रीमान से श्रीमती हो गया, आ, मान में मति कर दिया, ठीक। ऐसे करके बेटा ये आपका आज आ, लिंग तक हम लोग पूरा कर लेते हैं। ये आप बनाना देखना, ठीक, और ये आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो जो नित्य पुल्लिंग में होते हैं, मतलब नित्य पुल्लिंग का मतलब हो गया कि जो हमेशा, नित्य का मतलब सदैव, सदैव जो पुल्लिंग में रहते हैं वो आपके ये शब्द हैं। कौन कौन से? मछ उल्लू, कीड़ा, तोता, कौआ, ठीक, कछुआ, ये सब नित्य पुल्लिंग होंगे। और नित्य स्त्रीलिंग में जैसे कोयल, गिलहरी, मछली, मकड़ी, ये कभी भी पुल्लिंग में नहीं प्रयुक्त होंगे। बस आज से हम लोग यहीं तक क्लास रखते हैं, इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में भी हमारा ये टारगेट रहेगा कि हम लोग कम से कम बेटा दो तीन टॉपिक फिर क्लियर करें, क्योंकि जितनी जल्दी से जल्दी टॉपिक अपन लोग क्लियर कर लेंगे, पढ़ लेंगे, तो एक बार ओवरव्यू हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, जब एक्सरसाइज करेंगे या प्रैक्टिस लगाएंगे तो उसमें आ जाएगा, ठीक। तो बेटा चलते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और एक काम आप लोग ये ज़रूर कर लो कि चैनल को भैया सब्सक्राइब कर दो, हैं, और जितने लोगों तक ये बात शेयर कर सको चैनल को शेयर कर दो, ठीक। तो चलो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।